आयुर्वेदिक जानकारी को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर लेकर आए हैं एक और अति दिव्य और चमत्कारिक औषधि पौधा। ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये बहुत ही चमत्कारिक और औषधि गुणों से भरपूर है। सबकी सब औषधियाँ आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर होती हैं। इसी तरीक़ा से ये भी है। तो ये देख लीजिए, ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है और ये वैसे ही लगता है जैसे खेतों में जुंडी बोई हो और जुंडी की तरह ये पत्तियाँ लगती हैं इसकी। ऐसी पत्तियाँ आप बाँस की भी देख सकते हैं, जुंडी की भी देख सकते हैं। तो इस औषधि का नाम है नल। ये नल का पौधा है। जी हाँ दोस्तों, इसको नल या नरकट बोला जाता है। नल या नरकट इसका नाम है और ये इसकी पत्तियाँ हैं। आप देखिए, बीमारी को ख़त्म करना इसका काम है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही चमत्कारिक और सुप्रसिद्ध औषधि है। इसका जो एक बाल सी निकलती है, उसमें ये इसके फूल जो होते हैं वे बाल जैसी जुंडी की बाल होती है ना, उसी तरीक़ा से इसकी भी बाल सी होती है और फिर ये जब फैल जाती है तो एक एक जो धागा से आसपास निकल आता है, जो अभी मैं इसकी बाल भी आपको दिखा रहा हूँ। तो देख लीजिए, ये बाल इसकी मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये टोटल का टोटल ये पूरा का पूरा ये ऐसा मोटा हो जाता है, ये जो पुराना हो जाता है इसका पौधा, तो जुंडी के ही भांति इसका पौधा हो जाता है। और ये देखिए, ये इसकी बाल है, ये देखिए, ये इसकी बाल है ना, तो ये ही उसकी बाल है। तो फिर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये नल जिसे नरकट कहा जाता है, ये बहुत ही अच्छी औषधि है और इसका प्रयोग मूत्राघात में किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जिसको मूत्राघात हो उसमें आप नल में जो ये नल है तो नल की जड़ ले लीजिए, तो नल जड़ और समभाग आप कूट, नल जड़ और कूट, इन दोनों औषधियों का अगर आप कूट पीस करके दरदरा मोटा मोटा चूरन करके और क्वाथ बनाकर सेवन करते हैं तो फिर ये नल, ये नरकट मूत्राघात को ठीक कर देता है। इसके अलावा ये नल या नरकट संधि शूल में भी बहुत लाभकारी है। संधियों में जिसमें दर्द होता है, गांठों में जिनकी सूजन आ जाती है, जिसको गठियावात बोला जाता है, उसमें ये नल बहुत ही अच्छा है। आप समभाग नल चूर्ण में सौंठ और थोड़ी काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर अगर सुबह शाम एक एक चम्मच सेवन करते हैं तो फिर सभी प्रकार की संधिशूल में ये लाभकारी है। और अगर आप पेस्ट बनाकर लेप भी करते हो वहाँ पर अपने गांठों पर, तो ये गांठों की सूजन और दर्द को भी ख़त्म कर देता है। ये नल, ये नलकट। ये ज्वर बुखार में भी लाभकारी है, जिसको ज्वर बुखार बोला जाता है, उसमें भी यह नल रामबाण साबित हुआ है। आप उसमें देवदारू और समभाग नल तथा मुरबा चूरन में इसका प्रयोग करेंगे। देवदारू, मुरबा और समभाग नल चूरन, ये तीनों चूरन का अगर आप बुखार में क्वाथ बनाकर सेवन करते हैं तो फिर ये बुखार को ठीक कर देता है। यह नल, यह नरकट, ये बहुत दिव्य और चमत्कारिक औषधि है। आप इसका प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। और ये देखिए, मैंने बता दिया इसके पत्ते, अब इसकी पहचान कीजिए। और ये वीर विकार में बहुत लाभकारी है। जी हाँ दोस्तों, किसी प्रकार का वीर दोष है तो सभी प्रकार के वीर दोष को इसके प्रयोग से ख़त्म किया जा सकता है। आप संभाग जो नल चूरन है, उस नल चूरन में आप थोड़ा जो है वो आप मोचरस मिला लीजिए और थोड़ा आप जो रतन जोत मिला लीजिए, छितरिया जिसको बोला जाता है, उसका वीडियो बना चुका हूँ। तो रतन जोत छितरिया है जो रतन जोत छितरिया का चूरन और आप मोचरस और ये नल चूरन, आप तीनों औषधियों को संभाग लेकर के और कूट पीस करके महीन चूरन तैयार कर लें। और फिर अगर आप दूध के साथ सेवन करते हैं सुबह शाम इस चूरन को, तो फिर ये आपके सभी प्रकार की जो वीर दोष हैं, चाहे वह वीर विकार में वीर का पतलापन हो या आप शुक्राणु की अल्पता हो या किसी प्रकार की कोई भी दोष हो, तो सभी प्रकार के वीर दोष को ये ख़त्म कर देता है यह नल, यह नरकट। तो यह बहुत दिव्य और चमत्कारिक औषधि है। आप इसकी पहचान कीजिए, मैं दिखा चुका हूँ। ये देखिए, इसकी ये जो फूल है, ये इसके भुंटा है एक कसम का, ये जो निकलता है तो ये ऐसे ही लगता है। ये दिव्य और चमत्कारी है। ये पुराना पेड़ हो जाता है तो इसकी मोटी मोटी इस तरीक़ा से झुंडी की तरह इसकी टहनी सी हो जाती हैं। ये बहुत ही दिव्य और अति चमत्कारिक है। आप इसकी प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। तो दोस्तों, ये जो नल का प्रयोग मैंने बताया, नरकट का प्रयोग बताया, इसके गुणों से आज लाभान्वित हो गए आप। तो आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।